अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लेके आई हूँ मटर मसाला की रेसिपी। आज मैं आपको मटर मसाला बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊँगी, बिल्कुल ही शादियों स्टाइल वाला। जैसे कि हम शादियों और रेस्टोरेंट में खाते हैं ना, बिल्कुल वही टेस्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। मैं हूँ रेशम, स्पाइसी टेस्ट में आप सबका बहुत सारा वेलकम. सबसे पहले हम एक पैन में डालेंगे दो चम्मच ऑयल। ऑयल को अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे। मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, तो सरसों के तेल को ना बिल्कुल अच्छे तरीके से गर्म कर लीजिएगा। फिर इसमें डालेंगे हम प्याज, लहसुन, अदरक, इन सबको थोड़ा सा ना बिल्कुल हल्का सा सॉफ्ट होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल ज़्यादा फ्राई मत कीजिएगा, हल्का सा सॉफ्ट करना है इसे। जब ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, इसमें डाल देंगे हम रफली चॉप किया हुआ टमाटर। मैं यहाँ पे तीन से चार टमाटर यूज़ कर रही हूँ और इसे भी ना अच्छे तरीके से सॉफ्ट होने तक पका लेंगे टमाटर को। जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए, इसे अच्छे तरीके से लो फ्लेम पे पकाएँगे। टमाटर को गलाने के लिए मैं इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा नमक डाल के भी अच्छे तरीके से गला सकते हैं। ये देखिए पाँच मिनट के बाद खोल के देखते हैं। ये देखिए टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें हम डाल देंगे दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च। जिन्हें स्पाइसी पसंद नहीं है वो स्किप कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं टमाटर। देसी टमाटर यूज़ मत कीजिएगा, वो बहुत ज़्यादा खट्टे होते हैं और उसकी ग्रेवी फिर अच्छी नहीं बनेगी, इसलिए वो टमाटर बिल्कुल मत यूज़ कीजिएगा। ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसको हम ठंडा करके पीस लेंगे। अब इसी पैन में हम डालेंगे चार बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल को अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे। जब ऑयल अच्छे तरीके से गर्म हो जाए, इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़े से काजू। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर दीजिए। इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं। अब इसी ऑयल में डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत ही अच्छा आता है। और जब ये मसाले डालें ना आप, तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिएगा, ठीक है, नहीं तो ये मसाले जल जाएँगे। और इसे हल्का सा जल्दी से इसे मिला लीजिए, ज़्यादा मत भूनिएगा। अब हम डालेंगे इसमें टमाटर और प्याज का ये पेस्ट और इसे अच्छी तरीके से इसमें मिला लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल ही लो रखिएगा। ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से मिला लीजिए।
अब उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसे भी इसमें डाल देते हैं। इसे हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे और लो फ्लेम करके ना इसे हम पाँच से दस मिनट तक अच्छे तरीके से मसाले को पका लेंगे। जब तक कि इसमें से ऑयल ऑयल सा निकलना स्टार्ट ना हो जाए, इसे अच्छे तरीके से पका लेंगे ताकि सारे मसाले का कच्चापन दूर हो जाए। तो इसे कवर कर देते हैं और इसे पका लेते हैं। चलिए खोल के देखते हैं दस मिनट के बाद। ये देखिए, इसमें से हल्का सा ऑयल ऑयल सा निकलना स्टार्ट हो चुका है। अब हाई फ्लेम करके इसे अच्छी तरीके से मसाले को भून लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया कीजिए और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताया कीजिए। जब आप मुझे कमेंट करते हैं तो मैं इससे और मोटिवेट होती हूँ न्यू रेसिपी बनाने में। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए। ये देखिए मसाला अच्छी तरीके से भून चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम मटर। मैं यहाँ पे फ्रेश मटर यूज़ कर रही हूँ। इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे और इसमें हम डालेंगे अब नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे अब। मसाले को अच्छे तरीके से भूनने के बाद ही मटर डालेगा। अगर हम पहले मटर डाल देते हैं ना तो टेस्ट बिल्कुल भी नहीं अच्छा आता ग्रेवी का और वो मटर भी बिल्कुल अजीब हो जाता है। इसलिए मसाले को पहले अच्छे तरीके से भून लीजिए, फिर उसके बाद ही मटर डालिएगा। अब इसमें हम डालेंगे हाफ कप पानी और इसे अच्छी तरीके से मिला के 10 मिनट के लिए कवर करके मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। इस तरीके से जो मटर ग्रेवी है ना, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। ठंड के मौसम में ना मटर को इस तरीके से बनाएँगे ना तो आपका दिल खुश हो जाएगा खा के। बाहर से कुछ भी नहीं लाना है, सारी चीज़ें तो घर की ही हैं और घर की चीज़ों से ना आप इस तरीके से मटर ग्रेवी बनाएँ, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। ये देखिए, चलिए दस मिनट के बाद इसे खोल के देखते हैं। ये देखिए, मटर अच्छी तरीके से गल भी चुका है और ऑयल ऑयल भी निकलना स्टार्ट हो चुका है। तो इसे हम थोड़ा सा भून लेते हैं। ये देखिए, कितना यमी लग रहा है ये। और टेस्ट तो यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी होता है ये। ग्रेवी को और क्रीमी बनाने के लिए इसमें डालेंगे हम दो चम्मच क्रीम और इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। इससे ग्रेवी का टेस्ट ना बहुत ही यमी आता है। ये देखिए, बिल्कुल अच्छी तरीके से इसे मिला लीजिए। अब इसमें हम डालेंगे हाफ कप पानी। इसे अच्छी तरीके से ऐसे मिला लीजिए। अब इसमें डाल देंगे हम हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर इसके फ्लेवर को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसमें डालेंगे हम कसूरी मेथी। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें डाल देंगे फ्राई किया हुआ काजू और थोड़े से मैंने इसमें मखाने डाल दिए हैं। ये ऑप्शनल है। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच टोमेटो केचप। ये है मेरा सीक्रेट। इससे ना ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप ज़रूर ट्राई करके देखना, आपकी ग्रेवी का टेस्ट भी ना बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसे अच्छे तरीके से मिला लीजिए और एक उबाल आने तक इसे हम ढक के पका लेंगे। तो इसे अब हम कवर कर देते हैं और इसे पका लेंगे एक उबाल आने तक। चलिए अब इसे खोल के देखते हैं। ये देखिए कितना यमी लग रहा है ये मसाला मटर और टेस्ट तो यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी होता है ये। आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो सबका दिल खुश हो जाएगा खा के। तो आप इस बार ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरीके से, आपका दिल खुश हो जाएगा। ये देखिए कितना यमी लग रहा है ये। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ नीचे लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।